Booksthatspeak में आप सभी का स्वागत है। सुनते हैं कहानी jhoolan mama. इस कहानी के लिए आभार Balbharti, Maharashtra राज्य पाठ्यपुस्तक निर्मिती मंडळ, Pune. कहानी का वाचन Asawari Doshi. पता नहीं उनका नाम क्या है, लेकिन सभी बच्चे उन्हें jhoolan mama ही कहते हैं। राजेंद्र नगर की ऊंची इमारतों के पास एक छोटा सा हाता है। उसी में दो कमरों का एक छोटा सा घर jhoolan mama का है। घर के चारों ओर फूल, पौधे और पेड़ है, मानो एक छोटा सा जंगल ही है। यही नीम के पेड़ से लटकता हुआ चौकी नुमा झूला है। इस पर मामा दिन भर बैठे झूलते रहते हैं, इसीलिए उनका नाम jhoolan mama पड़ा है। मामी शिक्षिका है, दानापुर में पढ़ाती है। पता नहीं कब खाना बनाकर घर बंद कर सुबह की ट्रेन से ही चली जाती है। मामा अपने झूले पर टिफिन कैरियर, पानी और किताबें लिए बैठे झूलते रहते हैं। वही पढ़ते हैं, खाते हैं और सो जाते हैं। मोहल्ले के बच्चे जब स्कूल से लौटते हैं तो कभी अपने एल्बम के लिए फूल पत्ती लेने, कभी कोई सवाल पूछने या कभी-कभी झूलने के बहाने ही झूले पर चढ़ जाते हैं। jhoolan mama उन सबके बड़े अच्छे दोस्त हैं, उन्हें पढ़ाते हैं। सूरज डूबने पर मामी जब शाम की ट्रेन से घर लौटती है तब मामा घर के भीतर जाते हैं। पिंकू को jhoolan mama से बहुत प्यार है। क्या करे बेचारा, उसके पिता को अपने व्यवसाय से ही फुर्सत नहीं, उसकी माँ को समाज सेवा के कार्यक्रमों से, उसे कोई पढ़ाने वाला ही नहीं है। विज्ञान और गणित उसे कितने कठिन लगते हैं। दूसरे बच्चों को देखकर एक दिन वो भी jhoolan mama के घर चला गया था। यहाँ वो झूले पर भी चढ़ गया था। कितना प्यार करते हैं jhoolan mama. झूले पर ही झूलते झूलते उन्होंने उसे सब समझा दिया था। पेड़ पौधों में जड़, तना, पत्ते कैसे काम करते हैं, पत्ती कैसे भोजन बनाती है, जानवरों और पौधों में क्या अंतर है, पक्षी कैसे उड़ते हैं। पिंकू की माँ को jhoolan mama से चिढ़ है। वो पिंकू को हमेशा डांट देती है, खबरदार जो अब उस jhoolan mama के पास गए। मास्टरनी बेचारी मेहनत करती है और ये दिन भर झूले पर बैठा बैठा झूलता रहता है। हम्म।
पिंकू का मन करता है वो भी माँ से कहे, तुम भी तो दिन भर अपने कामों के लिए घूमती हो, jhoolan mama तो तुमसे बहुत अच्छे हैं। किताब पढ़ाते हैं, कहानियां सुनाते हैं, अच्छी अच्छी बातें बताते हैं। पर पिंकू कुछ बोल ना सका। दो दिन बाद माँ की डांट के बावजूद आया की नजर बचाकर पिंकू jhoolan mama के घर आया। पर यहाँ क्या, घर में ताला लगा था, झूला सूना पड़ा था। फूल खिले तो थे पर सब उदास उदास लग रहे थे। पक्षियों के गीत भी उदास थे। गिलहरी बिना शोर किए चुपचाप बैठी थी। बस खाली झूला धीरे धीरे हिल रहा था। पिंकू चुपचाप लौट आया। किसी को भी पता नहीं था कि अचानक jhoolan mama कहाँ चले गए। दिन गुजरने लगे। एक सुबह पिंकू सोकर उठा तो उसने देखा कि पिताजी अखबार पढ़ रहे हैं। उन्होंने उसे बताया, सारे विश्वविद्यालय में तुम्हारे jhoolan mama एमए की परीक्षा में प्रथम आए हैं। पिंकू खुशी से उछल पड़ा, अखबार लेकर jhoolan mama के घर दौड़ पड़ा। पर वहां मिला वही ताला और खाली झूला। पिंकू फिर लौट आया। अचानक एक दिन पिंकू ने देखा कि उनका घर खुला है और jhoolan mama बगीचे में खड़े एक बेल को ऊपर चढ़ा रहे हैं। वो दौड़ कर गया और पीछे से ही उनकी पीठ पर झूल गया। अरे छोड़ो छोड़ो, ये कहते हुए jhoolan mama ने उसे अलग कर दिया और खुद भी धड़ाम से गिर पड़े। पिंकू उनके उस व्यवहार से हैरत में पड़ गया। वो तो इतने दिनों बाद प्यार से मिल रहा था और मामा है कि उसे ढकेल रहे हैं। तभी मामा बोले, बेटा अपने हाथ का सहारा तो दो जरा। उसका हाथ पकड़कर jhoolan mama उठे और चलने लगे। ठक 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 ठक। पिंकू का दिल धड़क उठा। पहली बार पहली बार वो jhoolan mama को चलता देख रहा था। पर ये क्या, ठक ठक? मामा ये ठक ठक कैसी है? पिंकू ने पूछा। jhoolan mama ने अपने पैर बाहर निकाले, दोनों पैर लकड़ी के थे। पिंकू तो सहम गया। मामा हंस पड़े, अरे डरो मत बेटा, मेरे पैर थे ही कहाँ। आगे उन्होंने बताया, एक दुर्घटना में मैंने पैर भी खो दिए थे और मेरी नौकरी भी। वो तो तुम्हारी मामी का ही साहस और धैर्य था जो मुझे इस तरह संभालती रही। मैंने बाहर जाकर परीक्षा दी। तुम्हारे जैसा ही एक लड़का था जो कभी मुझसे पढ़ता था, अब डॉक्टर हो गया है। उसने हमें बंबई बुलाया, वही मेरे लकड़ी के पैर बने।
अरे हाँ, और एक खुशखबरी सुनो, कल से मैं तुम्हारे स्कूल में पढ़ाने आ रहा हूँ। मेरी नौकरी लग गई है। अब झूले पर बैठने की ज़रूरत नहीं है। मैं भी चल सकता हूँ तुम्हारी तरह। गिरने का क्या डर, जब तुम्हारे जैसा सहारा है मेरे पास। <laughs> ये कहकर वो फिर चलने लगे। ठक ठक ठक। पिंकू को लगा ये ठक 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 की आवाज़ उसे कोई संदेश दे रही है। बच्चों, मुझे पता है कि आपको ये jhoolan mama की कहानी ज़रूर पसंद आई होगी और उसमें क्या पसंद आया, उसमें आपको कौन सा कैरेक्टर पसंद आया, ये आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर अगली कहानी में। हम्म, एक बात तो बताना भूल ही गई, Books That Speak इस चैनल पर ज़रूर आइएगा। Website www.booksthatspeak.com। मिलते हैं अगली कहानी में। बाय बाय, शुक्रिया।